हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे चैनल पर तो आज मैं आप सब लेकर आई हूं मटन करी की रेसिपी तो देखिए देखने में कितना बढ़िया लग रहा है और ग्रेवी कितनी गाड़ी है और मटन में कितना अच्छी तरीके से पक चुका है और कलर भी देखिए कितना मतन केसी तरह साफ किर दो अच्छी की में एक मतनë बड़ा रख है और मटन को मैंने इक बड़े से बावल में रख दिया है कि क्योंकि इस रासिपी को तो सबसे पहले इस रासिपी को बनाने के मैं में मैघनेड करूँगी सबसे पहले डालों के लिए हल्दी पाउडर ह constitu पा काली मिर्चे यहीं पर डाल देंगे स्वादनुसा नमक और यहीं पर मैं कुछ हरी मिर्च डाल दूंगी साथ मैं डाल दूंगी भरके एक चमच लसंद्र का पेस्ट और यहीं पर डालेंगे हम एक टोरी फ्रेश दही दही डालने के तुरंद बद हम यहां पर डालेंगे हमें उचीघ के ऊछाए म्याता भाइट लंगें तो इस रेसिपी को बनाने के लिए आपके कुछ खड़े मसाले लिए वो भी मैं आपको दिखा देती हूं यह जीरा कुछ काली मिर्च है दो बड़ी लाइची चार छोटी लाइची जावित्री लॉंग यह चार पाच लिए मैंने लाल मिर्च सुखी यह पर मैंने तिछ पता जाए है ही पर टाल दूँगी मैं सरसो का तेल उपने हिसाब से कम Ride कर सकते हो चार तेल जैसी गरम होजा जो मैंने आपको खड़े मसाले दिखाया थे वह पर मैं एड़ करदोंगी सबी मसालों को एड़ करने के बाद हम इसे मसालों को हलका सा भून लेंगे तेल में ताकि अपना फ्लेवर जो कर मसाले तेल में छोड़ दे जैसी लगी कि मसाले भून गए हैं तो यहाँ पर हम आड़ कर देंगे प्याज तो प्याज को मैंने पहले से काट कर धोकर रखा था एक किलोमेटर बना निकले हम 500 से 600 ग्राम प्याज को इस्तमाल कर रहे हैं इस बात का ध्यान जरूर रखें प्याज को मोटा मोटा बिल्कुल भी ना काटे प्याज को पतले पतले स्लैस में ही काटे यह मैं आपको आगे बताऊंगी कि आपको मैं पतल पतल स्लैस में काटने क्यों वोर रही हो प्याज इस रेसिपी में अच्छे रिजल्ट के लिए हमें प्यास की भूनाई अच्छे तरीके से करने पड़ेगी तो तक प्यास का करा बिल्कुल लाल न हो जाए आप देख सकते हैं कि इस तरीके से प्यास को हमें इस तरीके से भूनने है जैसा करा रही हो गया तो प्यास हमारा बिल्कुल रेड़ी है तो यहीं पर हम एड़ करेंगे मटन जिसे हमें ने मैंगनेट करके रख रखा था तो सभी मटन को हम यहाँ पर डैड़ कर देंगे अब मटन को भी हमें अच्छे तरीके से भूनाई करनी है मटन को मसालों में भूनने में हमें थोड़ा टाइम लगेगा क्यूंकि मटन ने जो पानी छोड़ता है और उस पानी को सुखाते हुए हमें अच्छी तरके से मटन की भुनाई करनी है कई लोग कहते हैं कि मटन की ज़्यादा भुनाई करने से मटन जो सही से पकता नहीं है पर ऐसा कुछ भी नहीं है मटन की जितने अच्छी तरके से भुनाई होती है उसका स्वाद भी उतना ही ज्यादा बढ़के आता है और हाँ फ्रेंट्स अगर आप हमें फेस्बूक या इंस्टागरम पेस पे देख रहे हो तो हमारे पेस को फोलो कोना बिल्कुल भी न भूलें थोड़ा भुनने बाद हम यह पे अड़ करेंगे मीट मसाला मीट मसाला डालके भी हम इसकी भुनाई अच्छी तरीके से करेंगे तो आप यह रेस्पी एक वाद जुरूर ट्राइ करें बहुत ही स्वादिश्च बन के त्यार होता है यह इस तरीके से मेरे घह में तो सब बहुत ही पसंद करते हैं जब मैं इस तरीके से बनाती हूँ इस रेस्पी को तो तो मीट मसाला डालकर भी मैंने अच्छी तरीके से भुनाई कर दिया है देखे कितना बढ़िया कलर आगे हमारे मटन में और देखे तेल में छोड़ दिया है मटन अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं चौज तरफ तेल तेल हो रहा है और निचसी चिपक भी रहा है बस हमें यही तक भुनाई करनी है जब तक मटन जो निचसी चिपकने ना लग जाए और तेल सारा छोड़ना दे अब नहीं पर हम पानी एड़ करेंगे ग्रेवी जो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं पतला या गाड़ा पतला रखने तो ज़्यादा पानी एड़ करें और ग्रेवी गाड़ी रखनी है तो पानी कम एड़ करें तो मैंने पानी कम ही एड़ किया है क्योंकि मुझे ग्रेवे जो गाड़ी चाहिए पानी डायकर अच्छे तरीके से मिला लूँगी में और अब ढ़कन लगाकर हम कूकर में 3-4 सीट आने देंगे तो सीटी लग चुका है और गैस भी निकल चुका है तो मैं धकन खोल रही हूं देखिए हमारे मटन बनके तयारे कर कितना बढ़िया लग़ा और कितना लाज जवाब लग़ा हमारी रैसीपी देखने में और ये बिल्कुल अच्छे तरीकी से पक चुका है तो इस रैसिपी क जो टूटे नहीं है सारे सावू सावू होते हैं और जो हमारी ग्रेवी है ग्रेवी भी देखे कितनी गाड़ी है मैं आपको बताई थी ना हमारे प्याज पत्ले प्रेस में क्यों काटना है इसलिए कि हमारे ग्रेवी बिल्कुल गाड़ी बने और हमें जैसे लग रहा है कि हम अपने प्याज को पीस के एड़ी किया है इसमें देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ जो मटन वो भी अच्छी तरीकी से पक चुका है यह देखिए को कितने असानी से इसमें जा रहा है तो चलिए मटन तो रैड़ी हो चुका है यह पर मैं डाल दूँगी एक मुठी भर के धने का पत्ता बारी कटा हुआ अब सभी को मैं मिला दूँगी तो मटन जो पूरी तरह से खाने के लिए रैड़ी है तो आप और आपको परिवार इसे इंजोई करें और मुझे कमेंड बोक्स में जरूर बता है